पिक्चर चालू करो बे।
गांधी परिवार के बेटे बेटी का विकास करना हो तो फिर कांग्रेस को वोट दीजिए।
अच्छा,
यही नहीं, अभी और सुनिए।
मुलायम सिंह जी के बेटे का भला करना है,
अबे क्या बोल रहा है? पिलियल बोल, पिलियल बोल।
तो फिर समाजवादी पार्टी को वोट दीजिए। लालू परिवार के बेटे बेटियों को उनका भला करना चाहते हो तो आर जे डी को वोट दीजिए।
क्या बात है सर, क्या बात है।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
बेट पेट से राजा नहीं पैदा होगा। राहुल गांधी जी को भी अमेठी में जाकर के चुनाव लड़ना पड़ेगा।
अच्छा।
है तो अमित शाह का जो बेटा है, देखें उसका मुंह, उसका बी सी सी आई का सेक्रेटरी बनना परिवारवाद है कि नहीं है?
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
बाद जो दुनिया के सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड बी सी सी आई का सचिव बनाने के समय में नहीं दिखता। आइए मोदी जी, हम आपको परिवारवाद की ए बी सी डी की थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। साथ ही ये भी बताएंगे कि कैसे आपकी पार्टी आपके कहे अनुसार प्रतिभाओं को मार रही है, कैसे योग्यताओं को नकारा जा रहा है, कैसे परिवारवाद पर आपकी पार्टी और आप सिर्फ खोखली बातें करते हैं और देश की जनता को गुमराह करते हैं। शुरुआत करते हैं ए फॉर अमित शाह जी से, जो देश के गृह मंत्री हैं, जिनके सुपुत्र जय शाह हैं, जो क्रिकेट का का भी नहीं जानते मगर दुनिया के सबसे अमीर बोर्ड बी सी सी आई के सचिव हैं। B for B S Yediyurappa, जिनके बेटे हैं बीवाई विजयेंद्र, ये कर्नाटक की शिकारीपुर से विधायक हैं। सी फॉर चरतीलाल गोयल, जिनके सुपुत्र का नाम है विजय गोयल, पूर्व केंद्र मंत्री रहे और दिल्ली bjp के वरिष्ठ नेता के रूप में जाने जाते हैं। डी फॉर देवेंद्र फडणवीस, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और राज्य के वर्तमान उप मुख्यमंत्री हैं, जिनके पिता गंगाधर फडणवीस जनसंघ के सदस्य थे और नागपुर से महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य भी रहे। ई फॉर एकनाथ शिंदे, जिनके बेटे हैं श्रीकांत शिंदे, जो कल्याण से लोकसभा सांसद हैं, जिनकी योग्यता है कि उनके पिता महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। लिस्ट सिर्फ यहीं खत्म नहीं होती है। किसे नहीं मालूम कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे हैं पंकज सिंह, जो यू पी के नोएडा से विधायक हैं। कौन नहीं जानता कि आपके मंत्रालय में बैठे केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल के बेटे हैं। कौन अनजान है नारायण राणे और नितेश राणे की पिता पुत्र की जोड़ी से, पिता सांसद है तो बेटा विधायक। वसुंधरा राजे सिंधिया के बेटे दुष्यंत सिंह झालावाड़ बारह से सांसद हैं। मोदी जी, परिवारवाद पर ज्ञान तो दिया आपने, मगर परिवारवाद पर आपकी बातें सच्ची हैं तो शुरुआत भाजपा से करिए। जो भी लोग परिवारवाद की राजनीति से आते हैं सबको हटा दीजिए। पूरी उम्मीद है आप ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप झूठे हैं।